फ्लाई अश ब्रिक्स से रिलेटेड मैंने कई सारे वीडियो बना है और आप में से काफी सारे लोगों ने उस वीडियो को देखकर अपना काम शुरू किया हमारे से प्रोजेक्ट रिपोर्ट का सर्वीसिस लिया और बात बाकी PME GPS किम में भी अपलाई करके अपने लोन प्र करीदा है उनका आपको लाइव एक्सप्रियेंस हम आपको दिखलाएंगे अपार्ट फ्रॉम डैट जो मशीन सेलर हैं उनके एक्जेक्टिव से भी हम बात कराएंगे क्या मशीन का स्पेसिफिकेशन है किस तरीके से चीज़ें वक करती हैं क्या इसमें प्रॉफिट मार्ज आने वाले टाइम में बैन कर ही देंगी तो अगर आप इंट भठे के मालिकों से जादा कमाना चाहते हैं तो अभी कर्डिट में एक बहतरीन आप्शन है फ्लाइश बिरिक्स का बिजनस करना फ्लाइश बिरिक्स आने वाले टाइम में और भी बहुत बड़े स्केल पर इसके उपर डिपेंड करेगा तब ही मैं आपको एक लमसम आईडिया बता दूँ तो पांच जार से दस जार स्क्वार फीट मोर दैन इनफेस बिजनस को करने के लिए वहीं जो मशीन है उसका से इसके लिए आपको और भी कम जगा का रिक्वार्मेंट पड़ता है मात्र मोर दैन इनफेस पेस होता है आईए मैं आपको सीधा लेकर चलता हूँ अली गड़ में जहां पर वैस्टरों क्रिपा का मशीन लगा हुआ है वैस्टरों क्रिपा का इससे पहले भी मैंने वीडियो बनाया था जिसे मैंने बताया था कि हमारे एक सब्सक्राइबर ने वरिं हैं जो कि पूरे इंडिया लेवल पर काम करते हैं अपार्ट फ्रॉम दैट इनका जो मशीन है वो फुली गैरेंटीड आता है जो भी पार्ट वगेर है वो काफी जादा बेहतरीन क्वालिटी का है जर्मन टेकनोलोजी पर ये लोग बना रहे हैं इसके अलावा आफ्टर से सब्सक्राइब करते हैं सो अभी मैं आपको सीधा लेकर चलता हूँ एक महीने पहले जिनों ने मशीन सेट अप किया था और जिसकी ओपनिंग अभी हाल ही में हुई है अली गड़ में उसकी बाद में आगे की बात करता है सर थोड़ा सा बताया अपने बारे में किस नाम से आपका यहां पे है मेरी कंपणी का नाम है जी तो यह जो मसीने लगी हैं सर अपने बैशनों के उपासे लिए तो एक मेना ही हुए सर अभी इस स्टार्ट हुए हाँ उनने पिछी उनने तारी को इसका ओपनिंग हुई है अब इसे पोटो पे लगाते हैं वाव ग्रेट तो सबसे पहले बहुत कामना है सार आपने स्टार्ट की है और काफी अच्छा आपको रिस्पांस मिल रहे हैं आपि यहां लोगों का ने सब्सक्राइब दर्क आपको तो ज़्यार को संब्सक्राइब तो लोग समझ पाए और आज डेली डोटी डोटी स्टेली आज़ागी है ग्रेट अमेजी तो अभी स्टार्ट है और यहां को तो आरा बताएं यह होता क्या है प्लाइस ब्रिक्स क्या होता है? हमने तीचे जो है मिट्टी वाली तो सुनी थी या सिमेंट वादी सुनी है ये लोगोंने बट ये क्या होता है तो असा पता है ये जो तापियो परियोजमेंट जो धर्मल पावर होते है जी धर्मल पावर से जो निकलती है तराक जो निकलता मिट्टी अहला जाएगा तो यूफ जायाएगा उप सिलेधे, विकेदिंगए तों कमाना सेलर हैं उन्होंने अपना एक्सप्रियेंस बताया अब मैं आपको सीधा लेकर चलता हूं जो भी कंपनी के एक्जिक्यूटीव हैं वो मशीन से काफी डीटेल बता रहें कौन कौन सा मशीन है नहीं है और क्या उसकी स्पेसिफिकेशन एक बार उसको समझते हैं हमारे पास मैनुल मशीन भी तो आप इंसे मशीन ले सकते हैं सर ऐसे बहुत सारे लोग है नुक्रीदध ऄर्मशीन है कि तसी कमपनी की सब्सक्राइब करते हैं जैसे आप लोगी है अधियु एहितरूलिक पार पैकश। तो क्या पोड़क्शन वगड़ा पड़ता है एक ब्रिक्स का और कितना उससे इंकन जेरेट कर सकता है प्लांट लगाना चाहता है तो मसीन की क्या प्राइज बगरवन है मसीन की प्राइज पर फिद्र की इसाफ से होते हैि हर्फ लगिस अलग होते हैं इनकी एक सीरी भी हो जाती है यह समझे आप हुशेती हैं तो हम दो पूरत कर दिया अट आप हिवें पंद्रेट के इसमें रहां नोगे प्राइजाती है तो अलग अलग मसीने हैं और सभी मसीनों के अलग अलग प्राइज है लगाना चाहें तो कितनी जगह की रवसकता है और तहां तहां लगा सकता है जैसे कि आप यह प्लांड आप देगे हैं पद्जप्लेटा प्लांड प्लांड जिसमें लगवक शाड़े चार याशर पहां से ज़या गज घमी चाहिए इस प्लांट जैसे कि आप देख रहे हैं इसमें पचास भई असी का टीन सैट पड़ा हो इसमें अपनी मसीन पैलेट क्या फिलेट अग्यरा और आगरी जैज गए अधरा बिल्गी जो एख च्रीओं दो लगा कि अधमि कितना कमा सकता है कितना खर्चा पड़ता है इसको बनाने में जैसे कि आहां पर हैं तो यह जैसे कि टेख़ा आ आपको किस रेट वर पहुंच रहा है, अगर साइट पर ही आपको मेंगा पड़ेगा तो आपकी कोस्ट तो मेंगी आनी आनी है, हम जैसे हमोनी मशिन दिमान के चलते हैं, तो लेव और ऑपरेटर सारा खर्चा मला के सकतर से असी पैसे की बीच में, बजिली कब इंक्लूट कर पर पर वर से थे आपको कज़ें, बाकिक का पिसमें की कोस्ट पो एड़िक तर द्यार ने जैसे कि आम यह फ्लाईया का जैसे का स्लाइयार आपको 400 रुपे तान आद विस्तिर्ण दारा आपको 900 रुपे टान, सीमेंन तो हर जगें 400 रुपे के गोरियाद, इसे ऑल ओवर जानकार बनता रहता है तो जादा सब्सक्राइब नहीं आती है यंदा जानकार बनता है तो जानकार बनता बनता है तो तो नहीं चला पाता है तो हमारी ओफेस की तरफ से महीने डो महीने के लिए और पर भी प्रोवाइट कड़ा दिया है अभी आपने पुरा डीटेल में देखा मशीन के बारे में मैनुवल बेशिन मिलता है सेमी आटोमेटि भी मिलता है टूटल डिपेंड करता है कि आपका खुद का किस तरीके का रिकॉर्मेंट है किता ज्याद आप सेल कर पाएंगे क्या आपका कस्टमर बेस है उसके को चुनन है और उससे भी important कि कितना आप पुझी लगा सकते हैं लगाने में सक्षम है अगर मैं flyish bricks business के one time setup की बात करूँ तो अगर आप छोटे लेवल पे अगर आप शुरू करेंगे तो वैशनों के रुपा का 3 से 4 लाख रुपे 5 लाख रुपे का भी मशीन है और वहीं अगर आप अ one time investment आपका कम से कम 25 से 30 लाख रुपे तक जा सकता है इंट्रेस्टिंग बात यह है कि इस काम के लिए आपको भारा सरकार के तरब से लोन भी मिलता है PMGP scheme में सरकार 50 लाख रुपे तक का flyish bricks business के लिए लोन प्रुवाइड करा रही है जहां पर आप लोन तो ले ही सकते हैं स इसके अलावा online यहां पर form भरना होता है DIC approval होता है और तब जाकर bank से आपको पैसे मिलता है इन सारे process के लिए और documentation के लिए इन सारे process के लिए और documentation के लिए screen पर जो number आपको देख रहा है आप इस number पर call कीजिए और अपना काम करवाईए घर बैठे बैठे आप loan प्राप्त कर सकते हैं PMA GPS के में my project report.com companies में पूरा का पूरा काम करती है और इंडिया लेवल पर आपको support भी provide कर आती है अब मैं आपको दिखाता हूँ machine ये काम कैसे करता है fly ash bricks making process ये है raw material feeder machine जहाँ पर जितने भी टाइप के raw material है मुचा है fly ash हो गया stone dust हो गया cement हो गया उसको इस feeder machine में डाल देना होता है अभी आप देखिए इसमें सारा raw material धीरे धीरे डाला जा रहा है इसके बाद machine को on कर देना है और तब ये जो भी raw material हमने डाला था ये automatic इस conveyor built के थू ये जाएगा pan mixer machine में जहाँ पर ये जितने भी raw material है इसको काफी अच्छे तरीके से 5-10 minute के लिए mix किया जाएगा मात्र 5-10 minute के mixing में ही ये raw material mix हो जाता है अपना fly ash bricks बनाने के like बन जाता है ये है pan mixer machine जो लगभग 400-500 kg के quantity का होता है ये depend करता है आपके उपर आप चाहें तो एक pan mixer भी रख सकते हैं जितना जादा आपको raw material डाल के और जादा production करना रहेगा उसी के according pan mixer भी इसमें बढ़ते जाएगा pan mixer में ये सारा raw material mix होकर यहां से दुबारा से छोटे conveyor build के थूँ ये travel करके ये पहुँचेगा hopper में और hopper में जाने के बाद फिर यहाँ पर P1 quality के हैं और जितने भी electronics केस में आइटम हैं वो सब warranty है motor भी इसकी full warranty guarantee के आती है और आपको भी एक साल का या जितना भी time का motor का warranty रहेगा वो आपको मिलेगा ये जो भी आप pressing machine देख रहे हैं इसमें sensor लगा हुआ है यानि कि ये जैसे ही सारा raw material को feed कर लेगा automatic ये ऊपर से य आप कितना bricks production कर सकते हैं इसको मैं आपको एक account करके बताता हूँ मैं अभी video इसको pause करके count करता हूँ ये देखिए 1,2,3,4,5 ये 15 bricks बनाने वाला machine है यानि कि एक stroke में 15 bricks बनके तयार हो रहा है उसके recording अगर मैं बात करूँ तो एक दिन में लगभग 15,000 से लेके 20,000 की बीच म ना होने के बावजूद भी आप इंट का quality इसमें देख सकते हैं कितना खुबसूरत और कितना मजबूत दिख रहा है वैसलों करिपा के machine का यही सबसे बड़ा खासियत है कि इनका जो भी quality है वो बहतरीन quality का production निकल के सामने में आता है तो अभी आपने पूरा detail में देखा का एक एक technical analysis किस तरीके से work करता है client का interview और जो company के officials हैं उनका interview उमीद है आपको वीडियो पसंद आया हो अगर आप वैसलों करिपा का machine खरीदना चाहते हैं तो इसका पूरा detail में ने description में दे दिया है आप वहां से भी जाकर check out कर सकते हैं या screen पर जो number आपको दिख रहा है आप सीधा यहां पर call करके आप machine purchase कर सकते हैं तो पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवा, thank you so much, take care, bye bye